Hi guys, welcome back to my channel. आज है हमारी FREE PROFESSIONAL MAKEUP CLASS का Day 6। आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। आज हम बात करेंगे कंसीलर्स के बारे में। कंसीलर के टॉपिक को लेके ना बहुत ज्यादा लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कोई बोलता है फाउंडेशन से पहले कंसीलर लगाओ, कोई बोलता है फाउंडेशन के बाद कंसीलर लगाओ, कोई बोलता है लाइट शेड का कंसीलर लगाओ, कोई बोलता है डार्क शेड का कंसीलर लगाओ। ये सब कंफ्यूजन हो जाती है ना, तो don't worry, आज मैं आपकी सारी कंफ्यूजन दूर कर दूंगी और आपको फुल नॉलेज देने वाली हूँ कंसीलर्स के बारे में कि कंसीलर क्या होते हैं, कंसीलर्स आपको कब यूज करने हैं, कंसीलर कितने टाइप्स के हैं, कौन से कंसीलर आप अपने लिए ले सकते हो अफोर्डेबल प्राइस में, और कलर करेक्टर और कंसीलर में क्या डिफरेंस है, कंसीलर और फाउंडेशन में क्या डिफरेंस है, और बहुत सारी चीजें। तो इस वीडियो को ध्यान से देखना, एंड तक देखना और सेव करना तो बिल्कुल मत भूलना। और हाँ, अगर आपने मेरी डे 1 से डे 5 तक की क्लासेस नहीं देखी हैं तो जरूर देख लेना, क्योंकि हम हर एक टॉपिक के बारे में बहुत डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं ताकि आप इजीली घर बैठे अपना makeup कर सको और क्लाइंट्स का भी makeup कर सको। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, तभी तो आप फ्री में makeup सीख पाओगे। और हाँ, अगर आपको कुछ भी डाउट होता है, कुछ भी क्वेरीज होती हैं क्लास के रिगार्डिंग, तो आप कमेंट्स में पूछे, मैं जरूर रिप्लाई करूंगी। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। कंसीलर makeup का एक ऐसा प्रोडक्ट है जो किसी मैजिक से कम नहीं है। आपके फेस पे जितनी भी इम्परफेक्शंस होती हैं, जैसे कि dark circles, pigmentation, acne marks, pimple, blemishes, uneven skin tone, ये इनको एकदम से छुपा देता है। बेसिकली कंसीलर किसी भी इम्परफेक्ट चीज को परफेक्ट लुक देता है। जैसे कि आप जब अपना फेस देखते हो तो वो अनइवन लग रहा होता है, कहीं से आपका फेस कहीं ना कहीं से डार्क हो रहा होता है, जैसे कि अंडर आई में डार्क हो रहा होता है या माउथ के अराउंड डार्क हो रहा होता है, किसी किसी का फोरहेड पे डार्क हो रहा होता है। तो जो आपकी अनइवन स्किन टोन है उसको इवन करने का काम करता है हमारा कंसीलर। अब बात करते हैं कंसीलर को कब लगाना चाहिए। कोई बोलता है फाउंडेशन से पहले लगाओ, कोई बोलता है फाउंडेशन के बाद लगाओ, कोई बोलता है डार्क कलर का कंसीलर लगाओ, कोई बोलता है लाइट कलर का कंसीलर लगाओ। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ, हम कंसीलर को दो चीजों के लिए यूज करते हैं, पहला कंसील करने के लिए और दूसरा हाईलाइट करने के लिए। तो सबसे पहले पहला समझ लेते हैं कंसील करना क्या है। आपके फेस पे जितनी भी डार्कनेस है, पिगमेंटेशन हो रही है, डार्क सर्कल्स हो रहे हैं, उसको हाइड करने के लिए जो हम कंसीलर यूज कर रहे हैं उस फंक्शन को बोलते हैं कंसील करना। ठीक है, जब आप कंसील कर रहे हो ना, अपने पिगमेंटेशन को, डार्क सर्कल्स को हाइड कर रहे हो, तो आपको चाहिए एक से दो शेड डार्क कलर का कंसीलर।
आपको डार्क कलर का कंसीलर लेना है और उसको लगाना है बिफोर फाउंडेशन। अगर आप अपने फेस से डार्क सर्कल पिगमेंटेशन को हाइड कर रहे हो तो आप लोगे अपने स्किन टोन से एक से दो शेड डार्कर कंसीलर और उसको लगाओगे बिफोर फाउंडेशन। फाउंडेशन लगाने से पहले आप डार्क कलर का कंसीलर अप्लाई करोगे, ठीक है जी। अब सेकंड फंक्शन की बात कर लेते हैं, हाईलाइट करना। अब हाईलाइट करना क्या हुआ? आपके फीचर्स को इनहेंस करना। आपने बहुत सारी वीडियोस में देखा होगा कि कुछ लोग फाउंडेशन लगाने के बाद कंसीलर लगा रहे होते हैं, अंडर आईज में, ब्रिज ऑफ the nose में, चिन पे और फॉरहेड पे, वो कर रहे होते हैं हाईलाइटिंग, ठीक है जी। हाईलाइट करने के लिए आपको चाहिए एक से दो शेड लाइट कलर का कंसीलर और इसे आप लगाओगे आफ्टर फाउंडेशन। अगर आप अपने फेस को हाईलाइट कर रहे हो तो आपको लेना है एक से दो शेड लाइटर कंसीलर और उसे लगाओगे फाउंडेशन लगाने के बाद। आपको एक बार ये समराइज कर देती हूँ। कंसीलर को हम दो चीजों के लिए यूज करते हैं, पहला कंसील करने के लिए और दूसरा हाईलाइट करने के लिए। कंसील करना मीन्स आपके अगर आप फेस से डार्क सर्कल्स और पिगमेंटेशन को हाइड कर रहे हो तो आप अपनी स्किन टोन से एक से दो शेड डार्कर कंसीलर लोगे और उसे फाउंडेशन लगाने से पहले ही लगा लोगे। एंड सेकंड, जब आप फेस को हाईलाइटिंग कर रहे हो तो आपको लेना है एक से दो शेड लाइट कलर का कंसीलर और उसे लगाओगे फाउंडेशन के बाद में। अब बात करते हैं बहुत बड़ी कंफ्यूजन के बारे में कि कलर करेक्टर लगाएं या कंसीलर लगाएं। जिन्होंने मेरी प्रीवियस क्लास देखी होगी वो लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे कि पिछली क्लास में तो कहा था कि डार्क सर्कल्स, पिगमेंटेशन, एक्नेस को छुपाने के लिए आपको कलर करेक्टर लगाना है और आज की क्लास में बोल रहे हैं कि पिगमेंटेशन, डार्क सर्कल्स को हाइड करने के लिए आप एक डार्क कलर का कंसीलर लगाओ। तो चलो मैं आपको बताती हूँ, जो डार्क कलर का कंसीलर और कलर करेक्टर का काम एक ही होता है, दोनों ही आपके फेस से पिगमेंटेशन और डार्क सर्कल्स को हाइड करते हैं, छुपाते हैं। बट फर्क कहाँ आता है कि आपकी पिगमेंटेशन कैसी है, आपकी प्रॉब्लम कैसी है और आप किस ओकेजन के लिए makeup कर रहे हो, ठीक है। अगर आपके जो पिगमेंटेशन है, डार्क सर्कल्स हैं, हद से ज्यादा है, हाइपर पिगमेंटेशन है, डार्कर है, प्रोमिनेंट है, तो आप लगाएंगे कलर करेक्टर। और अगर आप हैवी makeup कर रहे हो, ग्लैम makeup कर रहे हो, तब भी आप कलर करेक्टर ही लगाओगे। और वहीं अगर आपके dark circle pigmentation light colour की है, जैसे कि मेरी पिगमेंटेशन, मेरे भी डार्क सर्कल्स हैं लेकिन इतने ज्यादा डार्क नहीं है, तो मैं लगाऊंगी एक से टू शेड डार्कर कंसीलर अपने स्किन टोन से, ठीक है। अगर आपके dark circles pigmentation light colour की है तो आपको लगाना है डार्क कलर का कंसीलर। और आप अगर डेली makeup कर रहे हो, मतलब कि ऑफिस जाने के लिए makeup कर रहे हो, कॉलेज जाने के लिए makeup कर रहे हो, तब भी आपको डार्कर कंसीलर ही लगाना है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपकी पिगमेंटेशन, डार्क सर्कल्स बहुत ज्यादा है तो आपको लगाना है कलर करेक्टर, और हैवी makeup कर रहे हो तब भी आप कलर करेक्टर ही लगाओगे। वहीं अगर आपकी जो पिगमेंटेशन और डार्क सर्कल्स लाइट कलर के हैं और अगर आप एवरीडे makeup कर रहे हो तो आप लगाओगे एक से दो शेड डार्क कलर का कंसीलर। अब बात करते हैं इनमें डिफरेंस क्या होता है दिखने में। जो कलर करेक्टर होते हैं ना वो डिफरेंट कलर्स के होते हैं। ये पिछली क्लास में मैं आपको बहुत अच्छे से समझा चुकी हूँ, अगर आपने प्रीवियस क्लास नहीं देखी है तो देख लेना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। अब बात करते हैं दिखने में कैसे होते हैं। कलर करेक्टर डिफरेंट कलर्स में होता है, जैसे orange, green, yellow, purple, peach, जो अलग से कलर हैं वो होते हैं हमारे कलर करेक्टर्स। और जितने भी बेस शेड्स हैं ना, जैसे हमारे फाउंडेशन के कलर्स होते हैं लाइट टू डार्क, वैसे जो आपको कलर्स दिखाई दे रहे हैं ये है हमारे कंसीलर्स। यही फर्क होता है। प्रोडक्ट ये एक ही है, कलर करेक्टर भी कंसीलर्स ही होते हैं। हाँ जी, कलर करेक्टर भी कंसीलर्स ही होते हैं, लेकिन जो डिफरेंट कलर्स के कंसीलर्स होते हैं ना उनको नाम दे दिया गया है कलर करेक्टर। तो समझ लीजिए ये प्रोडक्ट एक ही है, ये सब ही कंसीलर्स हैं, लेकिन जितने भी डिफरेंट कलर्स के कंसीलर्स हैं जैसे कि ऑरेंज, ग्रीन, येलो, वॉयलेट और ये पीच कलर का, तो इन्हें हम बोलते हैं कलर करेक्टर, और जितने भी बेस कलर के दिखते हैं इन्हें हम बोलते हैं कंसीलर्स। अब बहुत सारे लोग क्या सोचते हैं कि ये है तो फाउंडेशन जैसे ही कलर्स, तो हम अलग से कंसीलर क्यों ले, हम फाउंडेशन ही लगा लेंगे डार्क कलर का अपनी पिगमेंटेशन पे। तो ये बिल्कुल गलत है, आपको कंसीलर भी लगाना पड़ेगा। रीजन मैं बताती हूँ। जो आपके कंसीलर्स होते हैं ना, ये थिक कंसिस्टेंसी के होते हैं, ये हैवी होते हैं, ये हैवी होते हैं और ये ज्यादा कवरेज प्रोवाइड करते हैं। वहीं जो आपके फाउंडेशंस होते हैं वो बहुत ज्यादा लाइट वेट के होते हैं। और आपने देखा होगा जो कंसीलर्स है ना, हम सिर्फ टारगेटेड एरिया पे लगाएंगे। जैसे कि मैंने आपको बोला कि आपको पिगमेंटेशन, डार्क सर्कल्स, वहां आपको कंसीलर लगाना है, और हम फाउंडेशन को फुल फेस पे लगाते हैं। और अगर आप अगर ये गलती कर दोगे ना कि फाउंडेशन लगाने लग जाओ कंसीलर की जगह, कि कौन ले अलग से कंसीलर, डार्क कलर का फाउंडेशन ही लगा लेते हैं अपनी प्रॉब्लम्स पे, तो उससे आपकी पिगमेंटेशन हाइड नहीं होगी, क्योंकि वो लाइट वेटेड है, वो उतनी ज्यादा कवरेज प्रोवाइड ही नहीं कर पाता। और अगर आप ये गलती कर रहे हो कि चलो फाउंडेशन नहीं लेते, कंसीलर पड़ा है, कंसीलर को फुल फेस पे लगा लेते हैं, तो उससे क्या होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया कंसीलर थिक कंसिस्टेंसी के होते हैं, हैवी होते हैं। अगर आप कंसीलर को फुल फेस पे अप्लाई कर लोगे तो आपका पूरा का पूरा फेस केकी हो जाएगा। तो डिफरेंस क्या है फाउंडेशन और कंसीलर में, एक बार ही समराइज कर देती हूँ। जो कंसीलर होते हैं वो थिक कंसिस्टेंसी के होते हैं और फाउंडेशन आपके लाइट वेटेड होते हैं। कंसीलर्स को आप सिर्फ टारगेटेड एरियाज पे लगाते हो, अपने पिगमेंटेशन डार्क सर्कल्स पे, और फाउंडेशन को आप फुल फेस पे अप्लाई करते हो। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अब मैं आपको बहुत इजी टिप देने वाली हूँ जिससे आप अपने कंसीलर का सही शेड सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आप गलत शेड ले लोगे ना तो आपका makeup एकदम मेस हो जाएगा, आपका लुक एकदम खराब हो सकता है। तो कंसीलर का सही शेड सिलेक्ट करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे आपको फाउंडेशन का सही शेड सिलेक्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है, वैसे ही कंसीलर का भी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो चलो मैं आपको टिप देती हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया था ना, कंसीलर को हम दो चीजों के लिए यूज करते हैं, एक कंसील करने के लिए और एक हाईलाइट करने के लिए। कंसील करने के लिए समझाया मैंने, जैसे कि पिगमेंटेशन डार्क सर्कल्स पे अप्लाई करने के लिए आप यूज करते हो एक से टू शेड डार्क कलर का कंसीलर बिफोर फाउंडेशन, फाउंडेशन लगाने से पहले। और फिर आपको हाईलाइट करने के लिए आपको चाहिए एक से टू शेड लाइट कलर का कंसीलर जो आप लगाते हो फाउंडेशन के बाद। पर आपको ये कंफ्यूजन हो जाती है कि ऐसे कैसे पता चलेगा कि हमारे स्किन टोन से एक दो शेड डार्क ही कंसीलर है ये वाला, और एक से दो शेड लाइट कंसीलर कौन सा है हमारे शेड से, ये कैसे पता चलेगा। तो उसके लिए बहुत इजी सी टिप है एक, आपको अपने फाउंडेशन का शेड लेना है। ये जो फाउंडेशन है ये शेड मेरे से एग्जैक्ट मैच होता है मेरे स्किन टोन पे। आपको मैंने फाउंडेशन की क्लास में डे फोर की क्लास में बहुत अच्छे से बताया हुआ है फाउंडेशन के बारे में सब चीजें, तो वो क्लास जरूर देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अब फाउंडेशन का जो शेड हम लेते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था पहले वाली क्लास में कि एग्जैक्ट स्किन टोन का ही लेते हैं, ना तो हम लाइट फाउंडेशन का शेड लेते हैं ना तो हम डार्क शेड लेते हैं, हम एग्जैक्ट मैच लेते हैं। और ये जो फाउंडेशन का शेड है ना, ये मेरे फेस का एग्जैक्ट मैच है, मैं इसे फुल फेस पे अप्लाई करती हूँ, ये मेरे फाउंडेशन का शेड है। तो आपको अपना फाउंडेशन का शेड लेना है, ठीक है। इस तरीके से मैंने यहाँ पे अप्लाई कर लिया है ये वाला शेड। अब इसके अकॉर्डिंग हम जज करेंगे, जो इस शेड से एक से दो शेड डार्क कंसीलर होगा वो हम यूज करेंगे कंसील करने के लिए, और जो मेरे फाउंडेशन से एक से दो शेड लाइट कंसीलर होगा वो हम यूज करेंगे हाईलाइट करने के लिए। चलो आपको ये बता भी देती हूँ, ये हमारे कंसीलर्स हैं जैसे कि आप देख सकते हो। अब मेरे फाउंडेशन का शेड क्या है, ये है। अब आपको ऐसे ही जज करना है, आपको अपने फाउंडेशन का शेड लगाना है और फिर कंसीलर्स में देखना है कि आपके फाउंडेशन शेड से आपको कौन सा ऐसा शेड लग रहा है जो आपके फाउंडेशन से बस एक से दो शेड डार्क है। अब मुझे कौन सा डार्क लग रहा है, मुझे लग रहा है ये वाला।
ठीक है, तो मैं इसे अप्लाई करके देख लूंगी इस तरीके से। आप क्लियरली देख सकते हो ना, ये मेरे फाउंडेशन का शेड है और मैंने ये कंसीलर लगा के देखा तो मेरे फाउंडेशन के शेड से ये जो कंसीलर है ये इससे एक से दो शेड डार्क है, तो मैं इसे यूज करूंगी इस शेड को कंसील करने के लिए। अपने डार्क सर्कल्स पे, अपने पिगमेंटेशन पे मैं कौन सा कलर लगाऊंगी, ये वाला। ठीक है, मेरा शेड तो ये वाला है, आपका शेड कुछ और होगा। आपके फाउंडेशन से जो भी एक से दो शेड डार्क कंसीलर होगा, जो भी शेड होगा वो आपके कंसीलिंग का शेड होगा। ठीक है, इसी सेम तरीके से हम हाईलाइटिंग का शेड भी देखते हैं। अब मैं लाइट कंसीलर देखूंगी कि मेरे फाउंडेशन से कौन सा लाइट लग रहा है, तो मेरे को लग रहा है ये वाला लाइट, तो मैं अप्लाई करके देख लेती हूँ। इस तरीके से मैं यहाँ पे लगा के देखूंगी तो आप देख रहे हो क्लियरली आपको दिख रहा है जो मेरे फाउंडेशन से ये वाला शेड है ये बिल्कुल टू शेड लाइटर है, तो मैं इसे यूज कर सकती हूँ अपने हाईलाइटिंग के लिए। तो इस तरीके से आप सिलेक्ट करते हो अपने कंसीलर का शेड। ये बहुत इजी टिप है। आप अपने फाउंडेशन का शेड ले लो जो आपका एग्जैक्ट है। अब कुछ लोग बोल रहे होंगे हमें अपना फाउंडेशन का एग्जैक्ट शेड ही नहीं पता कि हमारे ऊपर कौन सा शेड जाएगा, तो डे फोर की क्लास देख लो, उसमें मैंने फाउंडेशन से रिलेटेड ना हर एक चीज बताई हुई है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो देख लो, आपको क्लियर हो जाएगा कि आपका एग्जैक्ट शेड कौन सा है फाउंडेशन का। फिर आप अपना एग्जैक्ट फाउंडेशन देखो, फिर फाउंडेशन के ऊपर जज करो, जो भी आपको फाउंडेशन से डार्क शेड लग रहा है, एक से दो शेड डार्क, वो आप यूज करोगे कंसील करने के लिए, और जो आपको अपने फाउंडेशन से लाइट शेड लग रहा है एक दो शेड, वो आप यूज करोगे हाईलाइट करने के लिए। I hope आपको ये डेमो देख के बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि कैसे आपको लाइट शेड और डार्क शेड लेना है। अब बात करते हैं कंसीलर्स कितने टाइप्स के होते हैं और उनके यूजेस क्या होते हैं। कंसीलर्स थ्री टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट हमारे लिक्विड कंसीलर्स जो इस तरीके से लिक्विड फॉर्म में होते हैं, ये बहुत ज्यादा लाइट वेटेड होते हैं जिसकी वजह से ये इजीली ब्लेंड हो जाते हैं और ये देते हैं हमें मीडियम कवरेज, और इन्हें हम यूज करते हैं normal to oily skin types पर। सेकंड होते हैं हमारे क्रीम कंसीलर्स जो इस तरीके से पैलेट्स में आते हैं। ये बहुत ज्यादा थिक कंसिस्टेंसी के होते हैं। थिक कंसिस्टेंसी के होने के कारण ये बहुत ज्यादा थिक होते हैं जिसकी वजह से ये हमें देते हैं हैवी कवरेज और इन्हें हम यूज करते हैं dry to combination skin types पर। थर्ड होते हैं हमारे स्टिक कंसीलर्स जो इस तरीके से स्टिक फॉर्म में हमें मिलते हैं, जिनको इस तरीके से हमें खोलना होता है। ये कन्वीनियंट होते हैं होल्ड करने के लिए और ये हमें देते हैं मीडियम टू फुल कवरेज। वैसे तो मैं आपको एक चीज बता दूं, आप तीनों ही कंसीलर्स, चाहे वो लिक्विड है, क्रीम है, चाहे वो स्टिक कंसीलर्स है, आप किसी भी स्किन टाइप पर यूज कर लो, कुछ ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाली। ठीक है, आप किसी भी स्किन टाइप्स पर यूज कर लो, बट आपको क्या ध्यान रखना है कवरेज का मेनली, कि ये लिक्विड कंसीलर हमें सिर्फ मीडियम कवरेज दे रहा है और क्रीम कंसीलर हमें हैवी कवरेज दे रहा है और स्टिक कंसीलर हमें मीडियम टू फुल कवरेज दे रहा है। जितनी आपको कवरेज चाहिए उस हिसाब से आप अपने कंसीलर्स को चूज करो। और आप कौन-कौन से ब्रांड्स के कंसीलर्स यूज कर सकते हो, liquid concealer, cream concealer, stick concealers, मैं सबके लिंक दे दूंगी, अफोर्डेबल, अ, कंसीलर्स भी बता दूंगी और कुछ हाई बजट वाले भी बता दूंगी। तो सारे कंसीलर्स के लिंक्स आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप चेक कर सकते हो और वहां से आप बाय भी कर सकते हो। तो ये थी हमारी आज की क्लास, कैसी लगी आपको? पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना। नेक्स्ट क्लास हम रखेंगे क्वेश्चन आंसर सेशन। जैसे कि आपको पता है हमारी क्लासेस ऑनलाइन चल रही है तो हम आपस में बात नहीं कर पाते, इंटरेक्ट नहीं कर पाते, इसीलिए मैं next class question answer session रखूंगी जिसमें मैं आपके सारे डाउट, सारे क्वेश्चंस का आंसर करूंगी, आपको सारे रिप्लाई करूंगी। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको जितने भी डाउट्स हैं, जो भी क्वेश्चंस हैं, जो भी पूछना है आप कमेंट्स में लिख दो, मैं उनका नेक्स्ट क्लास में आंसर कर दूंगी। आपको डे वन से Day 6 की क्लासेस सारी देखनी है, सारी क्लासेस का लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहां से देख सकते हो। आपको क्लासेस देखने के बाद जो भी डाउट्स रह जाएंगे, जो भी क्वेश्चंस होंगे, जो भी पूछना होगा आप कमेंट्स में लिख देना, मैं उनका नेक्स्ट क्लास में रिप्लाई करूंगी। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करना ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग फ्री में makeup सीख पाए हमारे साथ घर बैठे। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आपकी नेक्स्ट क्लास मिस ना हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, happy learning.